हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोग को बैंकिंग परिचालन यानी banking Operations पढ़ा रही थी, जिसमें आप लोगों का जो लास्ट चैप्टर हुआ था उसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि बैंक और ग्राहक के मध्य संबंध क्या होता है, किस तरह से एक बैंक का अपने कस्टमर के साथ रिलेशन होता है। आज की वीडियो में उसका नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे कि बैंकों में विविध प्रकार के जो खाते खोले जाते हैं, यानी कि various types of accounts in bank, वो क्या होते हैं, उनकी क्या विशेषताएं होती हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना है। आइए शुरू करते हैं। तो इसमें जो नेक्स्ट चैप्टर आप लोग का chapter 7 है, बैंकों में विविध प्रकार के खाते, various types of accounts in bank. तो उसमें आपको आपने पढ़ा होगा कि बैंक क्या है। जैसे पहले की वीडियो में मैंने आप लोगों को समझाया था बैंक के बारे में, किस तरह से कार्य करता है, इन सारी चीज़ों को। तो बैंक जो अपना कार्य करता है तो मेनली उसमें जो अब मुख्य कार्य जो हो जाते हैं, पहला तो हो जाता है Accounts खोलना, जनता से जमाओं को स्वीकार करना। दूसरा हो जाता है जो बड़े व्यापारी होते हैं उनको ऋण देना, उनको लोन्स देना। आजकल तो बैंक के काम काफ़ी बढ़ गए हैं, क्रेडिट कार्ड की सुविधा देता है, परामर्शदाता की सुविधा देता है और भी बहुत सी सुविधाएं बैंक दे रहा है। तो ये किस बेस पर देता है, किस तरह से देता है, तो ये देता है अपने जो Accounts खोलता है उसी के बेसिस पर। तो कितने तरह के Banks में अकाउंट होते हैं, तो मेनली जो इसको हम डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएंगे चार तरह के। एक हो जाएगा सावधि जमा खाता, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, जिसको शॉर्ट में आप लोग एफडी बोलते हैं, इसको डिटेल में अभी हम पढ़ेंगे समझेंगे। दूसरा हो जाता है बचत बैंक खाता, जिसे आप लोग सेविंग अकाउंट बोलते हैं। फिर आ जाता है चालू खाता, जिसे करंट अकाउंट कहा जाता है। फिर आ जाता है आवर्ती जमा खाता, जिसे रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट कहा जाता है। सबसे पहले डिटेल में हम समझते हैं सावधि जमा खाते के बारे में, फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट के बारे में कि क्या होता है। ऐसा तो नाम से ही क्लियर है, आपको समझ में ही आ रहा होगा। फिक्स्ड डिपॉजिट जिसे एफडी कहते हैं, आपने सुना होगा घर में कभी-कभी होता है, कुछ अमाउंट होगा 5 साल के लिए, 10 साल के लिए एफडी कर दिया जाता है, उसमें कुछ एक परसेंटेज होती है कि इतना इंटरेस्ट उसका लग करके आपको 5 साल के बाद या 10 साल के बाद जो वो राशि मिलेगी, तो इतना अमाउंट, जैसे फॉर एग्जांपल अगर सिंपली समझे 10,000 का अमाउंट आप जमा कर रहे हैं तो 12,000 या 15,000 जितना भी बैंक अपना इंटरेस्ट देगा फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट के ऊपर, उतना इंटरेस्ट लग करके उतना जब मैच्योरिटी पीरियड आएगा उसका, तो वो अमाउंट आपको एक साथ मिल जाएगा, वो हो जाता है फिक्स्ड डिपॉजिट। अगर हम यहाँ पर इसकी बात करें तो जैसे कि कहा गया है कि सावधि जमा खाता बैंक का एक ऐसा खाता होगा जिसमें ग्राहक द्वारा एक निश्चित समय के लिए धनराशि को जमा किया जाता है और अवधि पूर्ण होने के बाद जमाकर्ता को जमा की गई राशि वापस प्राप्त हो जाती है। इसे और किस नाम से जाना जाता है, इसे सावधि जमा खाता है, म्यादी जमा खाता या फिर स्थायी जमा खाता भी कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, हो सकता है सावधि जमा के जगह पर आपको म्यादी जमा या फिर स्थायी जमा लिखे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, उसका मतलब आपका वही फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट ही हो जाएगा। इस अकाउंट में मेनली क्या होता है कि जो भी धनराशि आप जमा करते हैं वो एक मुश्त जमा करते हैं, एक पूरा अमाउंट आप से जमा करते हैं, जितना भी आपको धनराशि एफडी करवानी होती है पूरी धनराशि एक साथ आप जमा करते हैं और उसमें कुछ समय के पश्चात जो भी मैच्योरिटी पीरियड होता है वो राशि जितना भी इंटरेस्ट आपका बैंक के साथ जो डिसाइड है, बैंक ने डिसाइड कर रखा है, उतने इंटरेस्ट के साथ आपको वो राशि मिल जाती है।
अब आइए देखते हैं कि इसकी विशेषताएं क्या होती हैं। तो इसकी पहली विशेषता क्या हो जाएगी, जमा की अवधि। जमा की अवधि में वही चीज़ है कि डिपॉजिट की टाइमिंग क्या होगी, कितनी दिन के लिए डिपॉजिट किया जा रहा है, कितने वर्ष के लिए किया जा रहा है। तो इसमें खाते जो होते हैं इसमें जो जमा की अवधि रहती है कम से कम पंद्रह दिन और अधिक से अधिक पाँच वर्ष के लिए जमाएँ स्वीकार की जाती हैं। इसके अलावा जो बैंक है, जैसे प्राइवेट बैंक हैं, सबके थोड़ा अलग अलग पॉलिसीज़ रहती हैं, तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा चेंज भी हो सकता है। फिर आता है जमा राशि, कितनी राशि जमा होगी, तो राशि जो होगी न्यूनतम सौ रुपये। न्यूनतम सौ रुपये की राशि से आप इसमें कर सकते हैं, अधिकतम की कोई सीमा नहीं है, जितनी भी राशि आप चाहें आप डिपॉजिट कर सकते हैं। फिर आ जाता है सावधि खाते को खोलना और उसका संचालन। कि जो जमाकर्ता होता है उसमें एफडी करवाने के लिए एक उसे निर्धारित आवेदन पत्र होता है, एप्लीकेशन फॉर्म होता है। आपको पता ही होगा जो बैंक के कार्य होते हैं तो उसमें स्लिप चलती हैं, अलग अलग तरह के स्लिप्स होती हैं निकालने के लिए भी, डिपॉजिट करने के लिए भी। इसी तरह जो एफडी का आप करवाएंगे तो उसकी भी एक स्लिप होती है, उस स्लिप में जो भी डिटेलिंग पूछी गई है वो आपको भरनी पड़ती है। उसमें अपने जो साइन सिग्नेचर करके जो भी बैंक के प्रोसीजर होगी उसी के अकॉर्डिंग क्या होगा, वो रसीद, वो एफडी अकाउंट खोल दिया जाता है। फिर आ जाता है सावधि जमा खाते की रसीद, कि जो भी आपने अमाउंट को फिक्स डिपॉजिट कराया है तो उसमें जो बैंक जमाकर्ता को क्या करता है, एक रिसिप्ट भी देता है कि हाँ इतनी आपको आपने धनराशि जमा की है उसकी आपको रिसिप्ट, जिसे शॉर्ट में कहते हैं एफडीआर, स्थायी जमा रसीद के नाम से जाना जाता है। उसमें क्या डिटेलिंग रहती है कि जमा राशि है, जमा की अवधि होती है, जमा करने की तिथि है, ब्याज की दर है, भुगतान की तिथि, ये सारी डिटेल्स उसमें दे रखी होती हैं। समझ लीजिए सिक्योरिटी कितना होती है, प्रूफ कितना, आप कितना टाइम के बाद जो आपकी एफडी है वो मैच्योर हो जाएगी और मैच्योरिटी पीरियड के बाद आप उसका जो भी अमाउंट होगा वो आपको मिल जाएगा। ये सारी डिटेलिंग उस रसीद में होती है। ब्याज की दर है कि कितनी दर पर होगा, तो जो भी आपने एफडी कराई है आपको पता ही होगा, जो Accounts होते हैं करंट अकाउंट का अलग इंटरेस्ट रेट होता है, सेविंग अकाउंट का अलग होता है, आरडी जो आपका रहता है, जो आवर्ती जमा खाता है उसका अलग रहता है। तो सबके अलग अलग होते हैं और डिपेंड करता है कितने दिन के लिए आप करा रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग भी जो इंटरेस्ट रेट होता है वो अलग अलग होता है। फिर आता है देय तिथि से पूर्व भुगतान। कभी कभी ये होता है कि आवश्यकता पड़ने पर या किसी कारणवश आप एफडी को तोड़वाना चाह रहे हैं, बीच से उस पैसे को वापस लेना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर डिपेंड करता है बैंक की पॉलिसी पर। कभी कभी किसी भी तरह का कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाता है, सिर्फ एक मुश्त राशि दी जाती है, या कभी कभी बैंक की अगर पॉलिसी है कि कुछ इंटरेस्ट रेट के साथ जो मेन डिसाइड हुआ होगा उससे कुछ आधे या कुछ भी कम इंटरेस्ट रेट के साथ अगर वो आपको देना चाहेगा तो वो दे सकता है। फिर आएगा ब्याज का भुगतान, जो इसमें रहेगा कि जो सावधि जमा खाते होते हैं तो अवधि पूर्ण हो जाने पर जितनी अवधि के लिए हैं तो एक निश्चित ब्याज जो राशि निर्धारित की गई है वो ब्याज राशि उस अमाउंट के साथ ऐड होकर जो जमा करता होता है उसको मिल जाती है। फिर आ जाता है जमा राशि के भुगतान की विधि कि किस तरीके से भुगतान किया जाएगा। तो वहाँ पर क्या रहेगा, जो भुगतान किया जाता है वो नकद में नहीं किया जाता। इसमें क्या रहता है कि एक जो बैंक होता है वो चेक जो है निर्मित करता है, जिसके भी जमा राशि होती है उस जमाकर्ता के नाम पर जो बैंक होगा वो एक रेखांकित चेक जो होगा जारी कर देता है, या फिर इस राशि को उस जो भी व्यक्ति जमा करता है उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकता है। फिर आ जाता है परिपक्वता तिथि पर भुगतान, जो भी उसकी मैच्योरिटी पीरियड होता है, जो जो भी एफडी करी गई है उसकी जो मैच्योरिटी डेट होती है उस पर क्या होगा, भुगतान प्राप्त हो जाएगा। तो ये हो जाता है सावधि जमा खाता। अब पढ़ते हैं नेक्स्ट हम बचत बैंक खाता, सेविंग बैंक अकाउंट। नॉर्मली हम सब लोग जानते हैं, हम लोग के जो भी Accounts होते हैं ज़्यादातर सेविंग अकाउंट ही हम लोग खुलवाते हैं।
तो सेविंग अकाउंट क्या होता है? तो जो व्यक्ति है जिनकी सैलरी Accounts होते हैं वो सब सेविंग अकाउंट में ही आते हैं, या अपनी छोटी छोटी जमाएँ हैं हम लोग जो अपने पास से सेव करते हैं उस सेविंग को भी हम इसी अकाउंट में ही डिपॉजिट करते हैं। तो ये हो जाता है सेविंग बैंक अकाउंट, बचत बैंक खाता। इसमें क्या होगा कि जनता को छोटी छोटी जमाओं को एकत्रित करने और बैंक में डिपॉजिट करने के लिए प्रोत्साहित करता है ये Accounts जो होते हैं। इसके अंतर्गत आप जब भी आपके पास कोई भी धनराशि सुरक्षित होती है आप जाकर बैंक में जमा कर सकते हैं और आवश्यकता उसमें से निकाल सकते हैं। एफडी में क्या रहता है, हम एक मुश्त राशि को जमा करते हैं, लेकिन इसमें क्या रहता है कि हम जमाओं के छोटे छोटे टुकड़ों को जैसे पाँच हज़ार हैं, दस हज़ार हैं, जाकर बैंक में जमा कर सकते हैं और आवश्यकता अनुसार कभी भी हम उसे निकाल सकते हैं। और इसमें भी एक निर्धारित दर से जो भी बैंक ने डिसाइड कर रखी होगी, आरबीआई ने डिसाइड कर रखी होगी, उसके अकॉर्डिंग आपको इंटरेस्ट रेट मिल जाता है। इसकी क्या विशेषताएँ रहती हैं? खाता खोलना, तो ये खाता जो होता है कोई भी व्यक्ति है, फर्म है, कोई क्लब है, कोई कंपनी है, कोई भी खोल सकता है। फिर आ जाता है प्रारंभिक न्यूनतम जमा राशि। तो इसमें आप लोगों को पता ही होगा कि पहले जो स्टूडेंट्स के Accounts खोलते थे जीरो बैलेंस से खुल जाते थे, लेकिन अब तो ज़्यादातर जो है फाइव हंड्रेड है या वन थाउजेंड की जमा राशि से ही खोलते हैं। या अगर प्राइवेट Banks को ले लें तो उन्होंने और ज़्यादा ही धनराशि कर रखी है बैंक में अकाउंट खुलवाने के लिए, जो ओपनिंग ओपनिंग होती है वहाँ पर, तो डिपेंड करता है कि बैंक कितनी धनराशि से अकाउंट को खोलता है। फिर आ जाता है न्यूनतम शेष। अब ये बैंक की पॉलिसी है कि आप अपने अकाउंट में ज़ीरो बैलेंस नहीं रख सकते, आपको एक मिनिमम अमाउंट रखना पड़ता है अपने अकाउंट को चलाए रखने के लिए। एक मिनिमम अमाउंट डिसाइडेड है कि इतना आपको अपने अकाउंट में रखना ही है उस खाते को चलाने के लिए। और साथ ही अगर छः महीने से ज़्यादा टाइमिंग में आपको ट्रांजैक्शन नहीं करते तो भी अकाउंट क्या होता है, क्लोज हो जाता है, बंद कर दिया जाता है, डेड मान लिया जाता है। और रेगुलर आपका जो भी अकाउंट है उसमें से आपको पैसे को निकालना या जमा करना ज़रूरी होता है। फिर आ जाता है धन जमा करने पर प्रतिबंध। इसमें रहता है कि जो ग्राहक होगा, जो कस्टमर होगा, अपने बचत खाते में कितनी ही बार जा कर के अपनी धनराशि को जमा कर सकता है, लेकिन यहाँ पर इस खाते में लेन देन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। लेकिन इस खाते में जो बैंकर होगा केवल उन्हीं चेक, उन्हीं ड्राफ्टों को या फिर पत्रों को स्वीकार करता है जो ग्राहक को ही देय होते हैं या फिर ग्राहक के पक्ष में पृष्ठांकित किए जाएंगे। पृष्ठांकन क्या होता है आगे आप चैप्टर्स में पढ़ेंगे इसके बारे में भी, लेकिन उसकी अधिकतम राशि की सीमा निर्धारित नहीं है, तो आप जितनी भी राशि चाहें उसमें जमा कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है आहरण पर प्रतिबंध कि बैंक जो होगा कभी-कभी डिसाइड कर देते हैं कि दिन में आप इतनी बार ही धनराशि निकाल सकते हैं, या जो आप क्रेडिट कार्ड या आपके जो डेबिट कार्ड होते हैं उन पर भी एक सीमा आप लोगों ने देखा होगा कि होती है कि मंथ में आप इतनी बार ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, इससे ज़्यादा करेंगे तो उस पर अलग से चार्जेस लगते हैं। तो ये सारे प्रतिबंध भी बैंक लगा सकता है। फिर आ जाता है आहरण की विधि की किस तरह से निकासी होगी या विड्रॉ किया जा सकता है। तो आपको पता ही होगा स्लिप होती है उनके माध्यम से कर सकते हैं, या आप तो बैंक ने ज़्यादातर जो है डेबिट कार्ड की जो हमारे पास होते हैं एटीएम कार्ड, उनके माध्यम से हम लोग निकालते हैं। तो उसमें भी एक न्यूनतम और अधिकतम राशि निर्धारित होती है कि आपकी कार्ड की एक लिमिट होती है, उस कार्ड की लिमिट तक ही आप एक दिन में धनराशि निकाल सकते हैं, या उससे ज़्यादा निकाल रहे हैं तो ओ टी ओ टी पी भी आता है आपके पास। तो अलग अलग बैंक की अलग अलग तरीके से पॉलिसीज़ रहती हैं इसमें। फिर आता है ब्याज की दर कि वर्तमान इसमें जो आपका सेविंग Accounts होता है उसमें एक ब्याज की अलग दर निर्धारित है। जो वर्तमान में जमा राशियाँ हैं तो चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से होता है, कुछ Banks जो होते हैं वो पाँच परसेंट भी देते हैं, तो अलग अलग डिपेंड करता है।
फिर आ जाता है ब्याज की गणना ये किस तरह से की जाएगी, तो आपको पता ही होगा जो ब्याज की गणना की जाती है छमाही के आधार पर होता है, सिक्स मंथ के अकॉर्डिंग आपका ब्याज जो होता है डिपॉजिट होता है अकाउंट में। फिर आ जाता है अधिविकर्ष की सुविधा, तो अधिविकर्ष जो कि ओवरड्राफ्ट होता है उसकी सुविधा इस अकाउंट पर नहीं मिलती है। सेविंग अकाउंट पर अधिविकर्ष की सुविधा नहीं दी जाती है। किस अकाउंट पर दी जाती है? जो आपका करंट अकाउंट होगा, अभी हम नेक्स्ट पढ़ेंगे जिसे चालू खाता, वहाँ पर हमें दी जाती है बैंक ओवरड्राफ्ट की सुविधा। क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा, वाइवा में अक्सर पूछा जाता है कि अधिविकर्ष की सुविधा, बैंक ओवरड्राफ्ट की सुविधा किस अकाउंट पर मिलती है, तो वो मिलती है आपके करंट अकाउंट पर। और अधिविकर्ष होता क्या है, तो उससे पहले के चैप्टर्स में मैंने आप लोग को अच्छे से समझाया था कि जितनी राशि आपके अकाउंट में जमा है उससे अधिक राशि निकालने की अनुमति देना वो हो जाता है बैंक ओवरड्राफ्ट। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं चालू खाता, करंट अकाउंट क्या होता है। करंट अकाउंट की अगर हम बात करें तो जो करंट अकाउंट जो लोग खुलवाते हैं, जो बड़े बड़े व्यापारी हैं, करंट अकाउंट मोस्टली जो खोला जाता है वो जो बड़े बड़े व्यापारी होते हैं, साझेदारी फर्में हैं, कंपनीज़ हैं या औद्योगिक संस्थाएं हैं, इनके द्वारा ही खोला जाता है। तो इसका मेनली उद्देश्य क्या हो जाता है, इसमें इनका उद्देश्य जो होगा धन को एकत्रित करके या सुरक्षित रखना नहीं होता। जैसे कि सेविंग अकाउंट में हम लोग क्यों डिपॉजिट करते हैं, धन को सुरक्षित रखने के लिए। लेकिन जो करंट अकाउंट होता है वहाँ पर जो बड़े व्यापारी होते हैं उनका उद्देश्य होता है जोखिम को कम करना, यानी उस अकाउंट के माध्यम से वो क्या कर सकें, लेन देन कर सकें। उनका मेनली ये उद्देश्य होता है, ना कि धन को को सुरक्षित करके सेव करना होता है। तो वो हो जाता है आपका करंट अकाउंट। किसके द्वारा खोला जाता है? बड़े व्यापारियों के, साझेदारी फर्मों, कंपनीज के द्वारा खोला जाता है। व्यक्तिगत व्यक्ति जो होता है, एक इंडिविजुअल जो होता है, वो इन अकाउंट्स को नहीं खोलते। हाँ, एक इंडिविजुअल अगर बड़ा व्यापारी है तो उसकी बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, एक मतलब एक सामान्य व्यक्ति की, एक साधारण व्यक्ति की बात हो रही है कि वो करंट अकाउंट नहीं खोलते हैं। अब आ जाते हैं कि इनमें विशेषताएं क्या होती हैं। तो सबसे पहले उपयोग, तो उपयोग आपने जान ही लिया कि बड़े व्यापारी और उद्योगपति के द्वारा होता है। उनका उद्देश्य क्या रहता है, आहरण करना होता है, चेक द्वारा भुगतान करना होता है, दिन में कई बार वो ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं उसके माध्यम से, तो वो हो जाते हैं उसका उपयोग। फिर रहता है न्यूनतम राशि। इसमें न्यूनतम राशि जो होती है, जैसे कि आपके बाकी अकाउंट्स आपने सेविंग अकाउंट पढ़ा था उसमें क्या रहता है, मिनिमम फाइव हंड्रेड वन थाउजेंड से खुलता है, लेकिन ये जो होगा इसमें टू थाउजेंड या फिर फाइव थाउजेंड तक हो सकती है। फिर आ जाता है चालू खाता खोलना। ये किस तरह से खोला जाता है, तो आपको पता ही होगा बैंक का कार्य जो होता है एक प्रॉपर उनकी स्लिप्स होती हैं उसके माध्यम से होता है। इसी तरह इसमें भी आपका एक आवेदन पत्र होता है, एप्लीकेशन फॉर्म होता है, उसको भरा जाता है, उस पर खातेदार का नाम होगा जो अकाउंट खुलवाना चाह रहा है। खाता खोलने की आपको प्रोसीजर पता ही है, फोटो लगते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन लगती है, उसके अकॉर्डिंग फिर खाता खोला जाता है। फिर आ जाता है व्यवहारों पर प्रतिबंध नहीं। इसमें जो होगा कोई भी व्यक्ति जो करंट अकाउंट होल्डर होता है वो एक से अधिक बार एक दिन में व्यवहार कर सकता है, जितनी बार चाहे वो धनराशि अपने अकाउंट से निकाल सकता है। फिर आ जाता है ब्याज। इसमें क्या रहता है, एक तरह से जो बैंक होगा वो करंट अकाउंट होल्डर्स जो होते हैं उनको एक सुविधा दे रहा है, उनको एक सेवा दे रहा है। तो यहाँ पर जो करंट अकाउंट होता है उस पर कोई भी जमा राशि पर कोई भी ब्याज नहीं दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पर उस राशि का प्रयोग बैंक नहीं कर पाता है, क्योंकि जो दिन में कई बार अगर ट्रांजैक्शन हो रहे हैं तो जो भी धनराशि जमा है बैंक उसका प्रयोग किसी और को लोन देने में या किसी और कार्य में कर ही नहीं सकता, इस वजह से कोई भी ब्याज नहीं दिया जाता।
फिर आ जाता है सेवा शुल्क। कभी कभी बैंक जो होता है वो अपने प्रतिवर्ष की सेवाएं जो देता है उसके बदले में जो करंट अकाउंट होल्डर्स होते हैं उनसे शुल्क भी लेता है। फिर आता है विशिष्ट सेवाएं। तो विशिष्ट सेवाएं कौन सी मिलती हैं, पहले मैंने बताई थी आप लोग को, जो अधिवर्ष की सुविधा है वो करंट अकाउंट पर ही दी जाती है। विभिन्न ऋणों या अग्रिमों की सुविधा दी जाती है, एडवांस होगा या फिर जो थर्ड पार्टी होती है उसको जो चेक्स एंड ड्राफ्ट हैं उन सबको भुनाने की या जो है उनका पेमेंट करने की, ये सारी सुविधा भी इस अकाउंट पर दी जाती है। तो ये हो जाता है आपका करंट अकाउंट। फिर आ जाता है आवर्ती जमा खाता, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट, जिसे हम शॉर्ट में आरडी भी बोलते हैं। तो आरडी आपको पता ही होगा, आप लोगों ने अपने पेरेंट्स से सुना होगा कि तीन महीने पर या एक महीने पर कुछ धनराशि सौ रुपये है, पाँच सौ रुपये, जितने की आरडी होती है बैंक में जमा करते रहते हैं। तो धीरे धीरे क्या होता है, वो अमाउंट बड़ा हो जाता है। लगातार आप अपनी जो सेविंग्स होती हैं या अपनी जो भी जो है बचत होती है उसका कुछ भाग पर मंथ या फिर तीन मंथ पर जो भी डिसाइडेड होता है, जिस तरह की आपने आरडी ले रखी होती है, आप उसमें जमा करते रहते हैं। तो उससे आपको पता भी नहीं चलता है, लेकिन आपकी सेविंग्स भी होती रहती हैं। तो वो हो जाता है आपका आवर्ती जमा खाता। इसका उद्देश्य क्या होता है कि लोगों में एक नियमित बचत की आदत को डेवलप करना, उनमें उस आदत को डालना। अब आ जाते हैं इसकी विशेषताओं पर। तो विशेषताएं क्या होती हैं, पहला होगा खाता खोलना। तो इसका खाता जो खोला जाता है वो आ, कोई व्यक्ति खोल सकता है या कोई अवयस्क है तो अवयस्क का जो अभिभावक होगा वो अवयस्क के नाम से उस अकाउंट को खोल सकता है। नेक्स्ट आ जाएगा जमा की राशि एवं अवधि। तो जमा की राशि भी निश्चित होती है और अवधि भी निश्चित होती है। राशि आपकी पाँच रुपये दस रुपये के गुणक में होती है, जैसे कि पंद्रह पचास हैं, सौ है, पाँच सौ हैं, जो भी डिसाइड होगी उस तरह से होती है। और एक सर्टेन पिच का टाइमिंग रहती है कि इतनी इतनी टाइमिंग पर ही आपको अमाउंट को जमा करना है। अवधि अलग हो जाती है कि दो वर्ष तक के लिए करना है या फिर पाँच वर्ष तक के लिए करना है। फिर आ जाता है ब्याज की दर, ये किस दर से ब्याज दिया जाएगा, तो इसमें भी एक ब्याज की निश्चित दर डिसाइड होती है कि इस दर से इस समयावधि के बाद इस दर के साथ जो भी इंटरेस्ट रेट आपका डिसाइड होगा वो जुड़ करके अमाउंट को वापस आपको मिल जाता है जब मैच्योरिटी टाइम होता है। फिर आ जाता है दंडात्मक ब्याज। तो इसमें रहेगा कि जो रकम जमाकर्ता द्वारा जमा की गई है तो प्रत्येक माह के अंतिम तक उसे जमा करनी चाहिए। अगर बीच में उसने किसी देने में किसी तरह की त्रुटि करी है ग्राहक ने, तो वहाँ पर यह होता है कि उसे दंडात्मक ब्याज का भुगतान करना पड़ता है। फिर आता है राशि का भुगतान कि निर्धारित अवधि जब पूरी हो जाती है तो पूरी होने के बाद जो ग्राहक होता है उसके खाते में जो भी धनराशि होगी प्लस जो बैंक का ब्याज होगा, दोनों मिलाकर के उसे भुगतान कर दिया जाएगा। फिर आ जाता है अवधि से पूर्व भुगतान। तो उसमें भी सुविधा रहती है कि अगर ग्राहक चाहे तो अवधि से पूर्व भी भुगतान ले सकता है। तो ऐसे दिशा में क्या होगा कि जो भी अवधि चल रही है जिसके लिए खुलवाया गया है, तो जो भी ब्याज दर डिसाइड होगी उस अवधि के लिए, तो उससे एक परसेंट की कम दर से ब्याज बैंक देता है। लेकिन अगर वो अवधि जो है तीन माह से कम में ही आप अपना भुगतान वापस लेना चाहते हैं तो बैंक उस पर कोई भी ब्याज नहीं देगा, उल्टा क्या करता है वो अपनी सेवा के लिए चार्ज भी लेता है। तो ये हो जाएंगे आपके वो अकाउंट्स की जो है बैंक में कितने तरह के अकाउंट्स खोले जाते हैं। ये मेन आपके चार हैं जो आप लोग अच्छे से देख भी लीजिएगा और उसे समझ लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि बैंक में नया खाता खोलने की सामान्य प्रक्रिया क्या होती है, general procedures of opening a new bank account. ये आपका नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक रहेगा। आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.